नमस्ते मैं हूँ आचारे पृतिष्ठा ठकान कई बार हम शरीर से ठकते हैं कई बार हम मन से ठकते हैं यानि शारीरिक ठकान अलग होती है मानसिक ठकान अलग होती है अगर आपका शरीर ठका हुआ है तो आप मानसिक रूप से ठकान अनुभव करते हैं वाइस वर्जा अगर आपको मानसिक ठकान है stressed है anxiety में है तो आप देखते हैं कि आपका शरीर भी धला हुआ सा अनुभव करते हैं आप लेकिन कभी कभी हम शारेरिक और मानसिक दोनों रूप से ठके हुए होते हैं अब imagine कीजिए अगर एक का effect दूसरे पर इतना पड़ता है तो जब हम दोनों तरह से ठके होते हैं तो यह हमारे overall system पर कितना bad effect डालता होगा पराप परिशान नहों अगर आप भी शारेरिक और मानसिक दोनों रूप से ठके हैं या शारेरिक या only मानसिक रूप से भी ठके हैं तो भी जो ख्रियाएं हम आपको आज बताने वाले हैं उनका नियमित अभ्यास आपकी हर ठकान को दूर कर देगा आप जब भी ठके हैं anytime of the day whether it is in the morning afternoon या शाम को जब ठके होगे धर आ रहे हैं किसी भी वक्त आप इन ख्रियाओं का अभ्यास कर सकते हैं और इनका regular अभ्यास आपकी शारीरिक और मानसिक ठकान को दूर कर देगा आए जानते हैं कौन सी हैं हिक्रियाएं सर्बगति के लिए पेट के बल लेट जाना इड़ी पंजे में ले रहेंगे कोहनियों को जमीन पे ठिकाते हुए अपनी हथेलियों को ठुड़ी के नीचे टिका लेना एक-एक स्टेप कोहनियों को आगे के ओर ले जाना और जितना आगे ले जाते जाएंगे गर्दन के पीछे इसके प्रभाव को अनुभव करते जाएंगे जब लगे कि अब और आगे नहीं जा सकते हैं यहीं पर रुखना, गर्दन के पीछे पढ़ने वाले प्रभाव को अनुभव करना और फिर एक-एक स्टेप अपनी कोहनियों को चेस्ट के नजदीक लाते जाना जब लगे कि अब और नजदीक नहीं आ सकता तो रीड के निचले हिस्से पर पढ़ने वाले प्रभाव को अनुभव करना हाथों को आपस में मिला लेना, शरीर को ढीला छोड़ देना, पैरों को भी खोल देना यहीं से हम करते हैं शशांक भुजंगासन हाथेलियों को जमीन पर टिका देंगे कंदू से नीचे सांस भरते हुए चेहरा उचा, सीना उचा और जितना संभव हो पीछे की और बेंट करना सांस छोड़ते हुए हिप्स को पीछे की और पुश करते हुए गुरु प्रणाम आसन या शशांक आसन की स्थिती में आ जाना यहां से वजरासन में बैच जाना और फिर से हाथों को जमीन पर टिकाना सामने की ओर पेट की बल लेट जाना फिर से भुजंगासन की स्थिती में सास छोड़ते हुए हिप्स को पीछे की और खीचना गुरु प्रणाम आसन की स्थिती में और फिर देर देरे से वजरासन में बैच जाना प्याओं का नियमित अभ्यास करिए शवासन का नियमित अभ्यास करिए दिन में जब भी समय मिले मुक्तहास अटाहास का अभ्यास कीजिए पानी खूब पीजिए सात्विक भोजन लीजिए अपने दिन्चर्या बनाएए दिन्चर्या के अनुसार काम करें और योग का एक अभिन अंग है इश्वर प्रणिधान जब आप इस भाव के साजीने लगते हैं कि परमात्मा जो करते हैं वो अच्छा ही करते हैं और मैं उस परमात्मा की संतान हूँ मेरे लिए परमात्मा हमेशा सब कुछ अच्छा करते हैं ये भाव हमें हर शारेरिक और मानसिक थकान से ही नहीं झाल